दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का VK Knowledge Electrical में एक बार फिर से। दोस्तों हरियाणा लाइनमैन की आज आंसर की आ चुकी है और कौन-कौन से क्वेश्चन डाउट वाले हैं जिनमें आप ऑब्जेक्शन राइज कर सकते हैं, उन्हीं पर मैं आपके सामने बात करूंगा। आइए देख लेते हैं वो क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। साथ ही आपको तरीका भी बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जिन पर आपको ऑब्जेक्शन करना है और आपको कैसे उनको ऑब्जेक्शन राइज करना है। ठीक है, तो सारी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले हम वो कन्फ्यूज़न वाले जो क्वेश्चंस हैं उनको ले लेते हैं और मैं आपको बता देना चाहूँगा कि वो क्वेश्चन क्या है जिस पर हमें ऑब्जेक्शन राइज करना है। देखो सबसे पहले, और ये जो मेरे पास जो सीरीज़ है वो है सीरीज़ डी, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही होगी। ठीक है, ये मेरे पास सीरीज़ है, डी सीरीज़ है और हम डी सीरीज़ का एनालिसिस कर रहे हैं। आपकी अलग सीरीज़ हो सकती है लेकिन क्वेश्चन तो वही रहेंगे। ठीक है, देखो सबसे पहला जो क्वेश्चन डाउट वाला है ना, वो है हमारा 34 नंबर क्वेश्चन। ये देखो आपकी स्क्रीन पर है, आपको अभी दिखाई दे रहा होगा, ये रहा। ठीक है, क्या लिखा है कि the purpose of capacitor in a phase fan is to, और इन्होंने इसका ए उत्तर सही माना है, गति को इंक्रीज करना, बढ़ाना, जबकि इसका सही उत्तर जो है अपना डी होगा, फेज शिफ्ट करना। ठीक है, ये क्वेश्चन ऑब्जेक्शन वाला है। अपने पास प्रूफ है, मैं टेलीग्राम पर प्रूफ डाल दूंगा सारे जिनका ऑब्जेक्शन है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप वहां जाइए, ज्वाइन कीजिए, आपको शो हो जाएगा। इसमें हम ऑब्जेक्शन लगाएंगे, कैसे ऑब्जेक्शन राइज करना है वो आपको मैं ज़रूर बता दूंगा। ठीक है, और उसके बाद में देखिए जिस क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन है वो कौन सा। अच्छा, कुछ बच्चे 40 नंबर क्वेश्चन में कंफ्यूज हो रहे होंगे, इसमें कहीं कंफ्यूजन नहीं रखनी। इसका मैंने आपको सी उत्तर बताया था, ऑफिशियल आंसर की में भी सी उत्तर ही माना है कि हम मोटर कार को जब स्टार्ट करते हैं तो उसमें जो है वो हाई करंट अचानक से क्यों जाता है, सॉरी वोल्टेज जो लाइट है वो डिम क्यों होती है, तो हाई करंट इसका जो है वो सही उत्तर था, हमने इसको देखा था। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको मैं वो और बता देना चाहूँगा, तो उनमें जो डाउट है दोस्तों वो कौन सा है, है ना, और जिसको इन्होंने गलत माना है वो कौन सा है। ठीक है, ये छियालीसवां तो ठीक है, ऑल अबोव माना है इन्होंने उपरोक्त सभी, हालांकि मैंने आपको इसमें बी करवाया था, थर्मल स्टेबिलिटी करवाया था, ये अपना गलत हो गया। और मैंने इसलिए माना था क्योंकि मैकेनिकल स्ट्रेंथ का कोई मतलब नहीं है, आर्क भी नहीं माना था इसलिए। हालांकि ठीक है, इसमें ऑब्जेक्शन आपको नहीं करना है, जिनका भी बी उत्तर सही हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है। और नेक्स्ट जो डाउट है दोस्तों वो है 50 नंबर क्वेश्चन में।
Set number D question number पचास, सीलिंग फैन में कौन सी मोटर होती है? इन्होंने इसका डी उत्तर माना है, जबकि अपने हिसाब से इसका आंसर बी आएगा, परमानेंट कैपेसिटर मोटर इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में भी ऑब्जेक्शन करेंगे, इसका प्रूफ तो आप सबके पास ही मिल जाएगा, नहीं भी है तो कोई बात नहीं, मैं आपको व्यवस्था करके दूंगा, मस्त रहिए। ठीक है, और इसके बाद में जो आपका है डाउट वाला, हाँ ये बावनवा नंबर भी है। ठीक है, फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन जो है ये भी डाउट वाला ही क्वेश्चन है। इसमें क्या हुआ है, इन्होंने लिखा है कि किस सिंगल फेज मोटर में कम्यूटेटर होता है, तो इन्होंने इसका शेडेड पोल माना है, जबकि एक्चुअल आंसर इसका रिपल्सर मोटर आएगा। फिफ्टी टू है ना, होना बी चाहिए था, इन्होंने डी इसका माना है सी उत्तर सही माना है, यानी शेडेड पोल मोटर माना है। तो हम सब जानते हैं शेडेड पोल मोटर में कोई काम ही नहीं है। क्या संरचना होती होगी, रोटर रिंग होता है अंदर, बाहर वाला जो पोर्शन होता है स्टेटर, उसमें सेलिएंट पोल और शेडेड पोल दो वाइंडिंग होती है। मोटर सेलिएंट पोल से शेडेड पोल की ओर राउंड, राउंड करती है। और जो हमारा तिरपन नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपको कोई डाउट नहीं करना है, मैं बता दूं आपको, इसमें ए उत्तर सही है और मैंने भी आपको पेपर की आंसर की से पहले ए ही करवाया था, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। और इसमें क्यों ए मैंने माना था, हालांकि सही answer number of armature coil होना चाहिए था। कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या आर्मेचर कॉइल की संख्या के बराबर ही होती है, ये मैं मानता हूँ, लेकिन जब आर्मेचर कॉइल की संख्या ऑप्शन नहीं है तो हम चालक ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। क्यों जा सकते हैं, मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ। एक्चुअल में क्या होता है कि कम्यूटेटर सेगमेंट पर है ना, दो चालक एक साथ आकर जुड़ते हैं और एक कॉइल में दो चालक होते हैं, तो बात तो एक ही हो गई ना, यानी एक कॉइल जुड़ती है या फिर हम यूँ कहें कि चालकों की संख्या के हिसाब से जुड़े। तो सेगमेंट को उन्होंने क्या इस तरह से ले लिया था। तो इसमें आपको ऑब्जेक्शन नहीं करना है, क्योंकि नेट पर अगर आप देखेंगे तो आपको ये ऑप्शन भी बहुत सारी जगह मिल जाएगा। हालांकि अगर आप चाहो तो कर देना ऑब्जेक्शन, इसमें भी इसका प्रूफ है, बुक में आप देखोगे तो आपको मिलेगा, आर्मेचर कॉइल की संख्या के बराबर ही मिलेगा। तो यही थे डाउट वाले, ठीक है ना। बाकी किसी और क्वेश्चन में आपको डाउट लग रहा है तो ज़रूर शेयर करना, क्वेश्चन मैं आपको बता दूंगा। और कल सत्रह तारीख से उन्नीस तारीख के बीच में आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं, उसका मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि आपको कैसे ऑब्जेक्शन राइज करना है, ठीक है। इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर यार नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना ये वीडियो।